नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि acenaac plus tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, acenaac plus tablet को कैसे लेना चाहिए और acenaac plus tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि acenaac plus tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। एसेनैक प्लस एक ब्रांड नेम है। acenaac plus tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। acenaac plus tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन एसिक्लोफेनेक 100 एम जी और पैरासिटामोल 325 एम जी होता है। acenaac plus tablet का उपयोग बुखार होने पर, शरीर में दर्द होने पर और सूजन को कम करने के लिए acenaac plus tablet का उपयोग किया जाता है। यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वजह से सूजन आ गई है तो acenaac plus tablet दर्द के साथ-साथ सूजन को भी कम करती है। acenaac plus tablet का उपयोग शरीर की मांसपेशियों में दर्द होने पर, शरीर की हड्डियों व शरीर के जोड़ों में दर्द होने पर, सिरदर्द होने पर, बुखार होने पर, दांतों में दर्द होने पर, कमर के दर्द, कान के दर्द और गले के दर्द आदि कंडीशंस में acenaac plus tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान भी दर्द से राहत पाने के लिए acenaac plus tablet का उपयोग किया जाता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में acenaac plus tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में acenaac plus tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्द होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, भूख कम होना, दस्त होना और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं। ज़्यादा लंबे समय तक या ज़्यादा डोज में acenaac plus tablet को लेने से किडनी व लिवर डैमेज हो सकते हैं और शरीर में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महीनों या कई सालों तक acenaac plus tablet का सेवन करने की वजह से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि acenaac plus tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। acenaac plus tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर acenaac plus tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। कुछ व्यक्तियों को डॉक्टर केवल दर्द होने पर ही acenaac plus tablet को लेने की सलाह देते हैं। acenaac plus tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको acenaac plus tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि acenaac plus tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। पेट में अल्सर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किडनी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर acenaac plus tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना acenaac plus tablet को नहीं लेना चाहिए। acenaac plus tablet के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि acenaac plus tablet के साथ शराब का सेवन करने की वजह से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। acenaac plus tablet मां के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए acenaac plus tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी acenaac plus tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को acenaac plus tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका acenaac plus tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।